हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है The Real Report में। इस चैनल पे दी जाने वाली सभी जानकारियाँ बिल्कुल सटीक, संपूर्ण और कारगर होती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे अभयारिष्ट के बारे में। अभयारिष्ट का सेवन करने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे, इसका उपयोग कैसे करना है और सही मात्रा कितनी लेनी है और किस तरीके से इसका सेवन करना है, ये संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएगी। तो बने रहिए The Real Report के साथ। अभयारिष्ट एक ayurvedic औषधि है। अभयारिष्ट के सेवन से अनेक फायदे होते हैं। अभयारिष्ट खास करके पेट के रोग जैसे कब्ज हो गया, बवासीर हो गया, इस सब के इलाज के लिए बहुत ही उत्तम औषधि है। अभयारिष्ट बवासीर के इलाज के लिए पतंजलि द्वारा दी जाने वाली प्रमुख औषधि में से एक है। तो दोस्तों, अभयारिष्ट के बारे में आपको आगे बढ़ते हैं। अनेक जड़ी बूटियों को गुड़ से मिलाकर अभयारिष्ट को बनाया जाता है। अभयारिष्ट का उपयोग खास तौर पर बवासीर और कब्ज को दूर करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा यह कई रोगों में फायदेमंद है। यहाँ अभयारिष्ट के प्रमुख फायदे के बारे में बहुत ही आसान भाषा में लिखा है ताकि इसका पूरा लाभ आप ले पाए। आज के समय में अधिकांश लोग कब्ज की समस्या से पीड़ित रहते हैं। कब्ज, एसिडिटी, gas, ये सभी परेशानियां हर दो तीन लोगों के पास रहती ही रहती हैं। इसकी सबसे प्रमुख वजह अनियमित जीवनशैली, खराब खान-पान यह है। अभयारिष्ट सिरप कब्ज को दूर करने में बहुत ही फायदेमंद है। अगर मित्रों आपको कब्ज की शिकायत नहीं है तो आपको gas एसिडिटी की शिकायत भी नहीं होगी। जैसे ही कब्ज की शिकायत दूर होती है उसी तरह आपकी एसिडिटी और gas की समस्या भी दूर हो जाती है। तो कब्ज के लिए सबसे बेहतरीन औषधि अभयारिष्ट को माना गया है। अभयारिष्ट में बराबर मात्रा में कुमार्यासव मिला ले। इसे पीने से अपच के कारण होने वाली कब्ज बिल्कुल संपूर्ण तरीके से दूर हो जाती है। अभयारिष्ट के फायदे कई बीमारियों के इलाज में मिलते हैं। आपका पाचन तंत्र विकार में भी अभयारिष्ट का सेवन कर सकते हैं। अभयारिष्ट में ऐसे गुण होते हैं जो मलमूत्र संबंधी विकारों को दूर करते हैं। यह पाचन को दुरुस्त रखती है। मलमूत्र में रुकावट संबंधित रोग होने पर आयुर्वेदिक चिकित्सक की सलाह के अनुसार इसका इस्तेमाल करने से आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलते हैं। बवासीर, बवासीर होने की मुख्य वजह आपका अपच है। अपच के कारण होने वाली कब्ज से आपको बवासीर हो सकता है। कब्ज की वजह से शौच के समय में दिक्कत आती है। अभयारिष्ट बवासीर की बीमारी को ठीक करती है और दर्द से राहत भी दिलाती है। अभयारिष्ट मुख्य रूप से बवासीर के इलाज में इस्तेमाल की जाती है।
यदि रोगी को मस्सों में बहुत अधिक दर्द हो तो दर्द के इलाज के लिए अर्शकुठा रस, बोलबद्ध रस, कामदुधा रस, सुरण बटक आदि में किसी दवा, किसी एक दवा का सेवन करें। दर्द कम होने के बाद अभयारिष्ट का सेवन से अधिक लाए, अधिक फायदा होता है। बवासीर की शुरुआती अवस्था में इसका प्रयोग किया जाए तो यह रोग बढ़ने ही नहीं देती। आप बाज़ार में या ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। अगर आपको अभयारिष्ट परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी दी जाएगी, तो आप वहां पे जाके परचेस कर सकते हैं। अभी बात करते हैं अभयारिष्ट आपको कितनी मात्रा में लेना है, अभयारिष्ट आपको कौन से समय पर लेना है। तो दोस्तों आपको बता दो, अगर आपकी एज 25 से अप है तो आप अभयारिष्ट का सेवन सुबह नाश्ते के बाद 10 एम एल और उसमें ठीक 10 एम एल गर्म पानी मिक्स करें और आप पी सकते हैं, ठीक है। और दोपहर को आप खाना खाने के बाद, मतलब लंच के बाद आप 10 एम एल गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। आपको पानी की मात्रा बराबर सेम करना है, जैसे कि 10 एम एल आपने अभयारिष्ट लिया, उसमें ठीक 10 एम एल गर्म पानी मिक्स करना है। और रात को सोते समय भी आपको 10 एम एल और 10 एम एल गर्म पानी मिक्स करके लेना है। और खाना खाने के कंप्लीट 15 से 20 मिनट के बाद आपको ले लेना है। और दोस्तों आपको इसका रिजल्ट 2-3 दिन में ही आपको देखने मिल जाएगा। और आपको बता दूं कि आयुर्वेदिक का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता, लेकिन आपको एक दो चीज़ का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आपको डायबिटीज़ शुगर है तो आपको किसी चिकित्सक की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि इसमें गुड़ की मात्रा ज़्यादा होती है तो आपका डायबिटीज़ मतलब शुगर का लेवल बढ़ सकता है, ठीक है। और अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और अगर आप ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया है, तो आप वहां पे जाके भी परचेस कर सकते हैं। और दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ठीक है। Thank you, thank you so much.